अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपके साथ आयशा। तो दोस्तों, क्या देश के बड़े न्यूज़ एंकर्स की लिस्ट जारी करके इंडिया अलायंस ने जंग का ऐलान कर दिया है? क्या अब विरोधी दल सीधे मीडिया से टक्कर लेना चाहते हैं? और सबसे बड़ा सवाल, इस लिस्ट में शामिल जितने भी नाम हैं उनकी आगे की चाल क्या होगी? क्या वो भी इस गठबंधन के खिलाफ एक होकर जंग का ऐलान करेंगे या फिर उनके रुख में नरमी आएगी? खैर जो भी हो, लेकिन एक बात तो अब तय है कि गठबंधन ने टक्कर सिर्फ इन चौदह न्यूज़ एंकर से नहीं ली है, बल्कि उन्होंने सत्ता पक्ष को भी ये लिस्ट जारी करके सीधे चुनौती दी है। अब देश का मीडिया पूरी तरह से दो भागों में बंटता हुआ नजर आएगा। हालांकि अब भी बटा हुआ है, लेकिन अब खुलकर देश में मीडिया के बीच लड़ाई होगी। एक वो मीडिया होगा जिनका नाम इस लिस्ट में है और एक वो मीडिया होगा जिनका नाम इस लिस्ट में नहीं है। यानी वो मीडिया जो सोशल मीडिया के जरिए इस सत्ता पक्ष वाली मीडिया को गोदी मीडिया कहता है। लेकिन क्या कभी किसी ने सोचा है कि इस बीच देश की जनता का क्या होगा? क्या इस माहौल में कोई ऐसा पत्रकार बचेगा जो देश की आवाज़ को उठा पाएगा? मीडिया एक दूसरे से ही लड़ता रहेगा जैसा आज लड़ रहा है। गठबंधन ने जो लिस्ट जारी की है उसमें मौजूद शायद ही किसी एंकर ने ये सवाल उठाया हो कि कश्मीर में जवानों की शहादत के बावजूद पीएम मोदी रैलियां और जश्न क्यों मना रहे हैं? क्या आगे भी ऐसा ही होता रहेगा? क्या कभी ये लिस्ट वाला मीडिया गलती के बाद भी विरोधी और विपक्ष से ही सवाल पूछता रहेगा? और क्या जिन लोगों का नाम इस लिस्ट में नहीं है वो गठबंधन वालों से कोई सवाल कर पाएंगे? क्या वो ये पूछ पाएंगे कि आपके राज्यों में क्या हालात हैं? वैसे गठबंधन की इस लिस्ट में ऐसे भी नाम हैं जो टीवी पर बैठकर हिंदू मुस्लिम डिबेट नहीं करते। तो ऐसे में गठबंधन उन एंकर्स के खिलाफ बॉयकॉट कैसे करेगा, ये भी एक बड़ा सवाल है। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। आप भी अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं और अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।